जबलपुर स्मार्ट सिटी लिमिटेट द्वारा शहर की यातायात व्यवस्थां को व्यवस्थित करने तथा नागरिकों के बीच यातायात के नियमों को प्रभावी धंग से पारं कराये जाने हेतू Intelligent Traffic Management System यानी ITMS प्रजेक्ट का क्रियानवें प्रारंब किया जा चुका है इस प्रजेक्ट के अंतरगत शहर के व्यसतम प्रमुख मार्गों को चिन्हित किया गया है चौराहों पर Gentry Gate, RLVD याने Red Light Violation Detection एवं Automatic Number Plate Recognition, ANPR कैमरे, Variable Message Sign, VAMS Board, Public Address System लगाया गया है एक Traffic Control Center तयार किया गया है या दमोना का इस्थित Integrated Command and Control Center से चलाया जाता है चौराहों के कैमरे तथा अन्यूपकरण भी इस Traffic Control Center से जोड़े जा चुके है कंट्रोल रूम में स्थापिश सर्वर पर चौराहों से प्राप्ट डाटा स्थोर किया जाता है इसी Traffic Control Center से समस्थ चौराहों पर Public Address System के माध्यम से आवश्यक दिशा निदेशों को प्रसारित किया जाता है आकास्मिक सेवाओं तथा आपात काल की स्थिती में Traffic Signals को भी एक ही जगे से नियंद्रित किया जा सकता है Intelligent Traffic Management System के माध्यम से यातायात के नियमों जैसे Traffic Signal को तोड़ना, बिना Helmet वाहन चलाना, तीन सवारी बैठाना, निर्धारित गती से तेज गती पर वाहन चलाना आदी का उल्लंगन करने वाहनों की नमबर प्लेट को पढ़कर उक्त नमबर का मिलान RTO के डाटाबेस से किया जाता है और उसके बाद E-CALAN तयार किया जाता है E-CALAN को सम्मंदित पते पर तथा SMS उनके रजिस्टर्ड मोबाईल पर भेजा जाता है चालान की राशी MP Online के माध्यम से घर बैठे या अधिकरत क्योस्क पर जाकर जमा की जाती है उक्त E-CALAN की कारवाही यातायत पुलिस के अनुमोदन उपरांद की जाती है जिसे विधिवत भारती डाक के माध्यम से भेजा जाता है चौराहों पर E-CALAN की कारवाही प्रारंब हो चुकी है जवलपुर Smart City Limited को अब ये विश्वास है कि जवलपुर की ट्रैफिक विवस्था में सुधार होगा और सभी वाहर चालक नेमों का पालन करेंगे